कहा से स्टार्ट करें आज, पहले साउथ अफरीका के बारे में बात करते हैं, मैं लीक मैश से कह रहा हूं कि साउथ अफरीका हर एक मैश हर हर के जीत रहे हैं, तो किसी भाई ने कॉमेंट पर बताया था कि साउथ अफरीका जीत रहे हैं, क्योंकि वो अच्छा क्रिकट खिल आपको एचीज समझना चाहिए कि आगर आप साउथ अफ्रीका होके नेधरलेंड और नेपल के साथ हार हार के जीत रहे हो इसका मतलब है आप चोक कर रहे हो और मैं पहले से कहना हो कि साउथ अफ्रीका इस्टूनमेंट पर अच्छा क्रिकेट नहीं खेल रहा है जिस क्या पता है कल का मैच का एग्जम्पल टिपिकल एग्वपल होना चाहिए आप उसको कहो कि साउथ अफ्रीका को फाइनल में जीतने के लिए फर्स आइसे की ट्रोफी लिफित करने के लिए फर्स वॉल्टकप जीतने के लिए 24 बॉल्स पेशीफ 26 रंच चाहिए था 6 विके South Africa should be the standard unit of choker इसलिए मैं लीक स्टेश से कह रहा हूँ कि मुझे प्रोब्लेम है कि South Africa जित-जित के कोले में कर रहा है मेरे हिसाब से South Africa undeserving था और मैं लीक स्टेश से चिस बोल रहा था क्योंकि इंडिया ये final जित गया है तो बहुत कम floss के बारे में बात हुआ क्योंकि इतने साल बाद हमें World Cup मिला है ठीक है लेकिन क्या एक World Cup कल का match हमसे betting perfect हुआ है इसमें एक सवाल है और मैं पूरे World Cup में कह रहा था कि हमारा strength है bowling हमारा bowling out of the world है हम एक World Cup bowling की वज़े से जीता है हम कल का final भी bowling की वज़े से जीता है बेटिंग के बज़े से नहीं बेटिंग में थोड़ा हुआ फ्लॉस थे क्योंकि शायर गिराट को ली 59 बॉल्स खेलके 129 के strike rate से बेटिंग किया है क्योंकि अब winning cause में आये कोई कुछ बात नहीं करेगा और करना भी नहीं चाहिए लेकिन cricket बहुत ही funny गेम है आप सोचो आगर एक innings winning cause पर आता है तो सब बोलते कि आप hero same innings जब losing cause पर आता है आप villain बन जाते हो आगर कल इंडिया हार जाते तो में लिपके रिजटों सबसे बड़ा blame विराट कोली पर जाता कि विराट कोली 59 बॉल्स और्मोस्ट 10 ओवर खेल गया 129 की strike rate पे final पे इस pitch पे विराट कोली तो चोक लिए पूरा blame विराट कोली पर जाता आप मानते हो की नहीं अगर इंडिया हार जाता तो सब एही कहते कि रोविट शर्मा अगर 59 बॉल्स खेलता रोविट शर्मा सेंचुनी मार देता रोविट शर्मा ऐसे टुक टुक करके बेटिंग नहीं करता इसलिए cricket बहुत ही funny game है same meanings winning और losing cost पे आपको villain और hero मरा सकता है सब अले भी था जो हर्दिक पंडिया बहुत अच्छे फॉर्म है इस पूरे वर्लकप में जिसके पास इतना power है उसने final में सिर्फ 2 बॉल खिला है क्या हर्दिक का थोड़ा उपर आना बनता नहीं था मुझे पता नहीं किसके जगा कैसे लेकिन हर्दिक को at least 15-20 बॉल्स खेलना चाहिए था तो शायद इंडिया 190 तक पहुच जाता सवाल ये भी होता अगर इंडिया हर जाता तो क्या 176 इस स्पीच पे एनफ था हाँ final की लिए शायद बहुत अचा स्कोर था कि फाइनल का प्रेशार रहता लेकिन इस स्पीच पे जैसा फर्स्ट इनिस पे चल परा था बैटिंग मुझे लगए था कि इंडिया 10-15 डाज शॉट था इस सवाल उड़ता और क्या हम्मरा रंडरेट सही था उस पे एक सवाल उड़ता लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले न मैं सबसे पहले माफिय मांगना चाहूँगा कहते हैं न कि your apology needs to be as loud as your disrespect सबसे पहले तो मैं रोहिश्चर्मा से माफिय मांगना चाहूँगा कि मुझसे गलती होगी है कि मैंने इतना जादा क्रिटिसाइस किया रोहिश्चर्मा को थोड़ आईपियल और इसका रिजन भी है देखो आग जब मैं रोहिश्चर्मा या फिर विराट कुले को क्रिटिसाइस करता हूँ मैं क्यूं करता हूँ क्यूंकि I want the best for my nation मैं चाहता हूँ कि हमारा नेशन ट्रोफी उठाए मेरा कोई मतला परसनल दुष्पनी तो नहीं है मैं तो परसनल इनको जानता नहीं है यह ना रोहिश्चर्मा और विराट कुले दोनों ने देट सर्टी टीटी क्रिकट नहीं खिला था फिर IPL में आया रोहिश्चर्मा का IPL पर्फॉमेंस बीलो एवरेज था लास्त तीन साल से बीलो एवरेज है रोहिश्चर्मा ने टीटी वर्ल कॉप में कभी अच्छा पर शायद में वो आकिला इंसान हो जिसने विराट कुले और गोईश्चर्मा को फर्स्ट मैच से बैक किया है आगर आप मेरे वाल्ट कुप पर कोई भी वीडियो उठाके देख लोगे आपको पता होगा कि मैंने विराट कुले को हार एक मैच पे बैक किया है जब विराट कु मैंने कहा था कि क्या पता विराट कुले को बैक किया है जब विराट कुली नियॉप के पिचेस पे एक के बाद एक मैच पे डर्क सिंगल डिजिट में आउट हो ते समने क्या कहा कि विराट कुली को उपनिंग और नहीं आना चाहिए विराट कुली को नंबर तीन पे भेज दो मैंने क्या का था शायद मेरा सब्सक्राइब और मैंने होगा था कि और आप नीयोख पीच्ध के पीच्झ पे विराट को Al Through a के पर्फॉर्मस को जच करोगे बेहुत जद्सम्फैर होगा है बहुत ज़द्सम्स बांद करते हैं और वह श्रमा थोड़ तोर्णामेंट विद्ड बैक किया बीना पर्फॉर्मेस का इस पूरे टोर्णामेंट में आप वैस्यों को जितना क्रेडिट दोगे उतना कम है तुभी वेरी ओनेस्ट जितना क्रेडिट दोगे जो गलतिया मैंने IPS में किया है, इन दोनों बड़े फिट्स को क्रिटिसाइज करके, मैंने इस World Cup में नहीं किया है, मैंने पूरे World Cup में रोईश्मा विराट पुली, अगर कोई भी विडियो देख लो, मैंने दोनों को बहुत ज़ाधा बैक किया, और मैं कहह रहा था कि और एवरी फैन्स विराट को लिए जो भी फैन्स है सब खुश होंगे कि उन्होंने बैक किया है एसके लिए विराट को लिए फैन्स क्योंकि पर्फरमेंस आही नहीं थे श्ट्रीट टू अलगब इस विडियो में हम मैच के बारे में बात करेंगे हम हार एक इंडियन प्लेयर्स के इंडिविजली पर्फरमेंस के बात करेंगे क्योंकि सबका कंट्रिबुशन था और सबका क्या कंट्रिबुशन था इसको हम समझते रोई श्रमा के बारे में मैं लास्ट विडियो पे बहु बात कर चुका हूं कि रोहिज शर्मा जीस तरीके से जीस इंटेंड के साथ आस्ट्रोलिया और इंग्लेड के खिलाब खेला है बैटिंग किया है वो हंगर वो इंटेंड आउड अफ द वर्ल्ड था वो साफ साफ दिख रहा था कि रोहिज शर्मा अंडर इस केप्टेंसी उस मैंने कपिल लेप को 175 का नॉक एगेंस जिंबभू नहीं देखा है मैं धोनी का नॉक देखा हूं फाइनल में 2011 जो जब धोनी बेटिंग करना आया थे फाइनल का प्रेशर होता है लेकिन इतना प्रेशर नहीं था और अब्विएस धोनी साब एक्सपेट करते हो अंडर प् इंपोनेन सेश्येनट पर हर्दि को ट्रस्ट किया जितना बैच विराठ को करोगें नहीं किया फाइनल में पर्फॉर्म किया फोड़ा कम था लेकिन पर्द पड़ता है और आप एक चीज समझझो मैं तो एक हार जाता और मैं वीडियो बना रहा था अगर इंडिया जाता और कल हर जाता और फिर भी मैं आगर विडियो बनाता आज तो मैं आपको से एक चीज बोलता क्या विराट कोली कभी आपने देखा विराट कोली विए ऐसे लिकेट फो करते हुए फिर क्यों कि आःट कोली एक भी बार्स अपने बारे में सोच नहीं रहा था वो बस यह सोचना था कि जो वर्ल कप से पहले mindset बना के लाया है कि मुझे aggressive cricket क्रिकेटी खेलना है मुझे बस team के बारे में सोचना है इसके लिए बहुत ज़दा guts और courage चाहिए कि आप अपने strength अपने natural game को ignore करके कि आप सिफ team के लिए खेलो बहुत ज़दा guts चाहिए और जब आप विराट कोली जैसा player हो कि बाहर में जाए मेरा strength बाहर में जाए मेरा national game में तो ऐसे है कि खेलूगा क्योंकि team को यह चाहिए मेरे से आपको इसके लिए बहुत ज़दा guts चाहिए और कल आकर इंडिया हार भी जाता विराट कोली फेल भी हो जाता फैनल में फिर भी में एही चीज़ कह रहा था आपको कि विराट कोली ने जो किया इस वाल कॉप में वो सेक्रिफाइस किया है अपने आपको उसकी खुद के बैटिंग चैल को सेक्रिफाइस किया है और आपको यह समझना पड़ेगा कि इस इस वाल कॉप में नंबर तीन पर कि रिशक पान आता है रिशक पान की बात करते है जब भी मौका मिला अच्छा किया मानता हूँ कि लास पानेल मैं अच्छा नहीं किया है मानता हूँ लेकिन रिशाब पंद जो माइंडसेट लेके आता है बहुत बड़ा पॉजरी में इंडिया के लिए कि कुछ भी हो जाए शेल में नहीं जाना है जब जो मौका मिला है डिसेंट पर्फॉर्म किया है हर्दिक पंडिया जो मेर बुरा हुआ है और मैं बहुत जाधा प्राउड हो कि मैं हर्दिक पंडे का धायाट फेर हूँ आइप्धेल के टाई चैम से मैं कह रहा था कि हर्दी को बेक करो बहुत बड़ा एसर इंडिया के लिए इतल प्टन आप क्या मूँ धिखाएंगे इतलिक करें इतलिक को मैं हर वो इतके साथ emotionally जुड़े हुए हूँ, लेकिन उसको side पे रखे एक बाद cricketing sense से देखो, क्यों हर्दिक को captain बनाया था मुंबाई ने, उसके पीछ एक बहुत बड़ा logic था, मेरे stress के साथ explain के था, हर्दिक ने जो किया न कल, आप एक बाद notice करो, last boy डनने से पहले वो रो दिय किया है, I am sorry कि अगर मेरा आवास तोला खड़ाब हो गया है तू, 144 runs, 48 का average, 11 wickets, 48 का betting average आर्दिक पंड्या का, strike केट भी शायद 130 से उपर है, 11 wickets, और 11 wickets कोई, बलार को इकेट ने लिया है, हार एक time आकी important breaks तो दिया आर्दिक पंड्या ने, आप पाकिस्तन का मैच याद कर फकर जमन बहुत इंपरोड विकेट था, शदा अप खान को एक आनप्लेवल बाउंसर डला था, कल का मैच देखलो, आगर हर्दिक प्लासन का विकेट ने लेता, क्या हम जितनते सच सच बताओ, चाहिए आप जिसका भी फ्यानू, आगर हर्दिक 16 तोवर में आखे प्लासन पर चाहिए होता, फिर, दो इंपरोड विकेट कल फाइनल में प्लासन लिया आए, गैरा विकेट लेया, 11 विकेट हर ए इंपरोड था, कोई फाल्तो विकेट ने लिया है, 144 रन्स बेट और बॉल, जब मैंने इंडिया का स्कौड अगर्लेसिस किया था, प्रिव्यू किया मैंने एक ही चीज़ कहा था कि इस वर्ल कप में इंडिया के लिए सबसे बड़ा ऐसे रोगा हर्दिक पंडे आगर हर्दिक बैट और बॉल दोनों से अच्छा कर जाएगा इंडिया ये ट्रॉफी जीत रहा है आप जाके देख लो पुराना एक मेंने पुराना वीडियो मेरा शरा माना चाहिए हमें कि हमने इतना ज़्यादा प्रच्चर के तुव वी वेरी होनेस्ट और चाहिए को जो रोभी शरमा ने हर्दिक को किस कहा ना इसका मिरींग कैए था किए अन्सौरी बाई गलती हो गया मुझसे वह एप लुजी था रोइड का वह एप लुजी था ज रोईद ने कुछ तब ज़ला कुछ खास स्टेप उठाया नहीं लेकिन कल जो किस किया था ना हार्दिक ने आई पेल की टाइप में बहुत बार केमेरे के सामने रोईद को पीछे से हख किया जो केमेरे के लिए सब सब पता लगा था रोईद इंटरेक्शर भी नहीं था लेक अब अक्षर पटल पर आते हैं मेरे हिसाब से अक्षर पटल इस टोर्नमेंट का इंडिया के लिए फाइंड था बहुत बड़ा फाइंड सा अंडर रेटेट जैम है और में नहीं चाहतों कि अक्षर पटल अंडरेट रहे हैं मैं आईपेल के टाइम से चीज कह रहा था कि अक्षर पटे जड़ेजा से बेटर फॉर्म में हैं लास्ट दो सल से बैट से भी बॉल से वाइट बॉल क्रिकेट में दो सल से कह रहा हूं और मैं पहले भी खाओं कि आगर मुझे हर्दी मुझे अक्षर और जड़ेजा में किसी एक को चुनना है मैं हमेशा अक्षर को है कल के मैश देख लो रोहित आउट रिशाब आउट सूर्य आउट थर्टी-फोर-फोर-थ्री थे हम मैश हमारे हाथ से जाने वाला था किसने मेक्शूर किया कि हमारा रंडेट कम नहों विराट कुली तब हंडेट के श्ट्राइक रेट पर बेटिंग कर रहा था एक सो ब्रिलियंट नॉक वाल कप फाइनल अक्षर पतेल जब-जब मौका मेला बॉल से अच्छा किया है याद करो मिचल मार्च का कैश अगर मिचल मार्च का कैश नहीं पकड़ता अक्षर तो शाहिद ऑस्ट्रेल इलिमिनेट नहीं होता अक्षर पतेल का कंट्रिविशन इस वा कि अवol शाले नं वहीं होना चाहिए दले और अक्षर पतेल इंडिया का फाइन- लोग क्या है हमें बहुत डावट रहता कि सुरिया क्या करेंगा कि सुरिया हम कहतें कि बड़े मैच में बड़े टीम के अच्छा नहीं करता है आप ग्रेशल के साथ इंडिया फस गया था तब सुरिया नाका में बचाया ऑस्ट्रे के खिलाफ सुरिया ने रोहित के साथ वो पाटनर्शिप करके पूरा मैच एक तरफा कर दे था इंडिया के साथ और अगर सुरिया कल डेविट मिल करना बॉल पर फूकस रखना और उस पयाच को पकड़ना प्रेजें सॉक माइन की पयर को कब बाहर करना आप आंधर करना है बॉल को कब हाथ से रिलीश करना आरी कि कैच अच्छ ऑफ दा टॉडेमेट था कै इस वरल्ल कप में इंडिया agree सब हमने अच्छा परफॉर्म किया है मैं जस्पिद भूम्रा और कुल्डिब के बारे में थाधा बात नहीं करूँगा क्योंकि मैं कितना चारिफ करूँगा जस्पिद भूम्रा का एक वर्ल का बैसर है एक वर्ल का बैस्पिद भूम्रा का बहुत इंपरेंट रोल रहा है जब तक कुल्डिब भूम्रा होता है करावन में बॉलिंग करेंट पर हमें लगता कि कुछ आम कोई भी टर्ट को डिफेंट कर सकते है तर इस नो डाउट इंद अलाकि कुल्डिब का कल दिन खराब गया था लेकिन कोई फरक नहीं पड़ता है शिबम दुबे जिसको सिब ए लेकिन शिबम दुबे जिस परपस से खेल रहा था उस परपस के लिए उस परपस के लिए बेटिंग कर रहा था हाला कि बड़े दिन फाइनल में शिबम दुबे खैर इदर भी मैं रोहिंट शिबम को क्रेडिट देंगा क्योंकि लिएट रखे हैगस पर लिए बड़े देन आता है शिबम दुबे को और में शौक था लेकिन शिवम दूबे ने अच्छा बैटिंग kia है डिसेंट बैटिंग किया है, शायद उस लेबल कर नहीं डिसेंट बैटिंग किया है तो फरक नहीं पढ़ भठा कि शिवम दूबे ग्रूप स्टेज में क्या किया था एक प्लेयर जो इंडिया के लिए अच्छा नहीं किया है वो है जड़ेजा शायद उनके बॉलिंग से भी कुछ नहीं किया है और मैं रियली एक्सपर्ट कर रहा था क्योंकि विराट को लिए रोईश्रमा ने रिडर ले लिया मैं रियली एक्सपर्ट कर रहा था कि जड़ेजा और मुझे लगता है कि शाहिद एक अफ्त में ले लेना चाहिए आपको नहीं लेता तो भी कुछ प्रॉब्लेम नहीं है जाड़ेजा को मैं इतना क्रिटिसाइज नहीं करूंगा मैं IPL के टेपी में जाड़ेजा को बहुत तरह क्रिटिसाइज किया हूँ अलागि जाड़ेजा ओन फ्रिवरेट और रहे लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा कि जाड़ेजा भी ठोड़ा बहुत प्लेयर्स में आता है कि जाड़ेजा को रिप्रेस करना बहुत मुश्किल ह क्योंकि एक केप्टेन का ड्रीम होता है कि उस टीम में जाड़ेजा हो तो बहुत जाड़ेजा से प्लेयर मिलना बहुत ज़दा मुश्किल है मुझे पता है कि एक फैन बेस को जाड़ेजा से बहुत जाड़ेजा से बहुत जाड़ेजा प्रोब्लेम है लेकिन होना नेचे जब जाड़ेजा रिटेल लेलेंगे तो आपको पताले है कि जाड़ेजा को रिप्रेस करना भी हमारे लिए मुश्किल होगा क्योंकि बहुत यह थे एक्सपेसब थे लेकिन 17 हाइच्युकेट कर पर दिया ऐस्टी उ huge ticket. Xymya Sompta सब्सक्रांन सब्सक्राइब करता सब्सक्राइब कर नेकिए लेकिन 17 ब्रिलियन्ट बोलिक मेंक्पशुर किया थे पावर पर में ब्रिक्तो दे सीव बुम्रा के वज़े से हमने नहीं जीता है बुम्रा का जो पार्टनर है आजदिप सिंग उसने भी मेक्शूर किया है कि वो जला रम लिख न करे वो इंपरेंट विकेट्स ले कल मरकम का विकेट्स भी इंपरेंट था बहुत अच्छा परफ संजू को शायद मौका मिलना चेह मौका मिलना चेह जब उसको मौका मिल उसको खिला नहीं रहे में में एक चीस करना जातों कि संजू संपसंग थोड़ा बहुत आनलकी इसलिए है क्योंकि टीम कॉम्रेशन के बेसिस पर जगा नहीं बनता था आगर वार्म अप गेम पे एक्स फेक्टर लेकर टीम में आगे तो अगर आप इस जेनरेशन में पैदा हो यह तो आप थोड़ा आनलकी हो जैसे की दिनेश कार्थिक भी आनलकी था अगर धोनी नहीं होता तो संजू संपसंग बहुत पहले टीम में आ जाता दिनेश कार्थिक शायद 10 सल नेगरे खेल गया हेट दिने की कोई जुरूद नहीं है चाहल ठीक है कोई वर्लकप खिलने को मौका नहीं मिला इंडिया के लिए हाइस टिक आने टी-20 में लेकिन आपी तक एक भी मैश नहीं खेले टी-20 वर्लकप में थोड़ा सा दूख लग सकता है लेकिन फिससे कोई है ना कि टीम तिल बैटिंग कर सकते इतना अच्छा फिर आपका चांस बहुत कम जो था इसलिए ना आजकल आपको बैटिंग आना चाहिए बैटिंग आना चाहिए आपको बॉलिंग के साथ बैटिंग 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 करते है जो बहुत बड़ा टॉस था औ 1 बाल पर विराटकोली की बैट के निचम पर स्लॉट पर 233 बाल महाराज और रोड़ पर 10 क्रलगा धर श्रकर करते ہے ढॡर तीच हो उसके बाद तो ओमर पर रिशा क्प्वक्द के थीड गया जो फिर रवाड अक एक अच्छा प्लेर मान थे है प्यार की जो और डिलिवर ही वेश्ट हाइट पे उधर ही फिल्डर रखता है सुरिया खेलता है जो अपना स्ट्रेंग्ट पे कैच आँ थर्टी फोर थ्री और लग रहा था कि इंडिया फस गया इदर सच पे लग रहा था कि इंडिया इदर फस गया है फिर अक्षर पर लाता है अक्षर ने किया है आउट्स्टेंडिंग वन अफ तब बेस्ट नॉग इंटी-20 वालकप फाइनल क्यूंकि आब अगर देखो विराट कुली 100, 105, 110 के स्ट्राइट से ही बेटिंग कर रहा था अगर अक्षर भी करता हो इकेट बचने के लिए तो फिर इंडिया शायद क्लीन हीट, स्ट्रेट डाउं ता ग्राउंड मारा था स्ट्राइट कर रहा था बैतरी नौक खेल अक्षर पटे और जो अक्षर विकेट थ्रो किया हलांकि उसमें तो प्रता क्रिटिसेस होना चाहिए क्यूंकि वो रानओर अक्षर नहीं होता अक्षर वो विकेट थ्रो कर हो या पीश में बात में भागा ऐसा अगर हार जाते तो फिर यह थोड़ा सा अच्छा बेटिंग करके फिर आपने इस तरह के से थ्रो किया मतलब बहुत है लेजी बीएवियर था उसके बाद तो मैं सर्प्राइज तो एफ्लियों सर्प्राइज रोहिट श्रमा शीबम अच्छा बेटिंग करता है हाला कि विराट कोली 48 बॉल्स पर 50 बनाता है जो मैं बहुत ही डाउटफुल था कि क्या विराट कोली सही इनिंग्स खेल रहा है और मैं यही चीज़ आपको कह रहा था कि आगर इंडिया हार देता ना पूरा व्लेव विराट कोली पर आता आज प्विटर पर चोकली ट्रेंड कर रहा हो था अगर इंडिया हार देता तो लोग इही कहते हैं कि रोईट शर्मा अगर 59 बॉल्स खेलता है रोईट में तो सेंचरी बार था एक ऐसा नौक है दफ्स ओवर खेल गया 129 के श्ट्राइट पर और मुझे थोड़ा बहुत मारको यंसन ने कोई भी मतलब रस्ता नहीं चोड़ा है साथाफवी को हराने के लिए उसने सब दे दिया ताकि साथाफवी को हर जाए कि इस बेसे पे मारको यंसन के जगा बनता टीम में इस समझ लोग आगर आप साथाफवी के फैन होता ना क्रिकेट फैन तो आप आइक सोचते कि मारको यंसन के टीम में जगा किसे बनता है क्योंकि मारको यंसन से बैटर गोलार तो बात मैंने मारको यंसन से बैटर गोलार तो जनरल कोड़ी है फिर मारको यंसन के जगा किसे बनता है क्योंकि मारको यंसन को बैटिंग आता है और जब बैटिंग आता है वो बै पारइक बोल ओवरपीष्ट बहुत ही घट्टिया बॉलिंग बहुत घट्टिया बॉलिंग इसले हो संद्रघष है इसले मुंबई ने भी उसको निकाल दिया था आइकल से वह बस हाइट है उसके पास पूरा मैं को बात करो बात करो तो इंसर हरा के गया है जब विराट को लिए आउट हो है नाइटा रोपर पर और इंडिया का टोटल हो दो 176 इस पर बहुत वदा डाउट था मेरे को मेरा अल्मूर्स फट गया था क्यूंकि जीस तरगे से पीश बिएब करना था मैंने जादा कुछ टंड भी नहीं देखा और मुपमेंट कैसे देखने को मिलेगा क्योंकि नय बोल से बॉल करना था का से मुपमेंट देखने को मिलेगा लेकिन मैं सफसब बुल रहा हूं कि हलाकि रभी शुस्ट मैं कोमेंट 10-15 रॉल शॉर्ट थे और मेरा सवाल एही था कि क्या विडाट पुली थोड़ा बहुत लेट कर दिया है गियार चेंज करने में क्या हर्दिक पंडिया को थोड़ा और ज्यादा बॉल मिलना चाहिए था पानिया अगर हर्दिक पंडिया 15-20 बॉल्स खेलता ना मैं पहली ओवर पे हैंड्रिकस को बोल कर देता है शायद बॉल प्वाल ओफ दर टॉर्नामेंट था जो आउट सींग गुम्डो को मिला है लेट आउट सुइंग बॉल ओफ दर टॉर्नामेंट था कोई भी आउट हो जो था लेकिन इसका मतलब यह निया कि हैंडिक अच्छा ब मैच मुझे लगा कि साथवी के हाथ से निकल रहा है लेकिन स्टाप्स आके वह करता है जो अक्षर करना था डिकोग एक तरफ से वह करना था जो विराट को लिए करना था इंडिया के लिए स्टाप्स वह करना था जो अक्षर करना था बहुत अच्छा क्रिकेट खेलना था स् पॉषर के शाहे नाइन तोर पे शाहे तब साथ तर्फ के स्कोर था 71 फॉर टू मैच ऑल्मोर साथ अफ़ी का इंद्ये से दूर लेके जा रहा था श्टाप्स ने अधर विके ठो किया अगर श्टाप्स जगे पे खड़ा होता तो फुल्टोस मिलता श्टाप्स को बहुत जो जो बैटिंग करता है शायद कुल्दीप के 14 अबर में 14 न आता है कुल्दीप बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था चार अबर पर 45 रन 15 अबर ड़नाते अक्षर पटेल जो शायद एक सेगेंड में एक ओवर के बज़े से हिरो से विलेन बन जाता कल 24 रन्स आया है उस ओवर पर 24 रन्स दो चक्का दो चौका लागा था है क्लसें 16 अबर के बाद सावत तरफ के सा स्कोर होता है 151 पर 4 151 मेरे गोटे मेरे मूं में थे तो बेरी होनेस्ट मुझे लगा गया और एक फाइनल और एक फाइनल मुझे लगा गया क्योंकि आप सिर्फ चार ओवर पर 26 रन्स चाहिए इधर इंडिया क्या करता है इधर इंडिया टाइम किल करता है समय लेता है पूरा मुमेंटम ब्रेक कर देता है आपने देखा होगा रिशाब पान इंटेशनली अपना प्यार का ट्रिक्मेंट करवाता है बहुत टाइम खा जाता है इंडिया इंटेंशनली क्लासेन का मुमेंटम ब्रेक करने के लिए इंटेंशनली फिर हर्दीक डालने आता है 17 ओवर पहली बॉल थोड़ा क्लासेन से दूर स्लोर वान एज और आउट मुझे तो पतने लगा क सिफ दो रण और मार्कों एंसम को भी बोड कर देता है 19 ओवर में आसदीफ सिफ चार रण देखे जाता है आप लास्ट ओवर मेंच 16 पहला ही बहुत फुल्टोस डेविट मेर ने पूरा टाइम कर दिया था लेकिन सूरिया ने जो कैच पकता है आउटस्टेंडिंग से इंडिया में जीच जता है फाइनली फाइनली हम एक ट्रॉप लिफ्ट करते जो बहुत ही वेल डिजाफ्ट था जो बहुत ही वेल डिजाफ्ट था विराट कोली और रोहिट शर्मा टीट्विंटे क्रिकेट से रिटेल लिया है और इससे बड़ा मुझे लगता नहीं इ हाई नोट पर एंड किया है और इससे बेटर शायद आपको ओक्रिशन नहीं मिजटर रेटर्मेंट लेने के लिए हाई नोट पर एंड किया है इतना दुखी होने कि कोई बात नहीं हमारे यंग जनरेशन तेयार है बहुत सरो ओपरनर से हमारे पास हैंट्स आफ्ट जलती कर दिया हूँ और थैंक्स पर अल्द सपोर्ट मिल्दे अगले वीडियो में तब तक के लिए जाए हैंट